मैं चुप रहा तो और भी गलत फैमिया बढ़ी इस वर गौड इस स्पलाइड मैं चुप रहा तो और भी गलत फैमिया बढ़ी वो भी उसने सुना जो मैं ने कहा नहीं तब आप क्या बात आज क्या मैसेज देना चाहते हैं पाड़ी और गुजरू के लिए मैसेज देना चाहता हूं कि गुजर मेरे साथी जो बहुत बड़े मोधी सरकार पर घ्रांजे के हमारी एस्टी के साथ छेड़ चाड़ हुआ है ये बिलकुल नहीं हमारा जो मोधी सरकार ने गुजरू के लिए किया वो आई तक किसी ने किसी परतान मंत्री ने ने किया गुजरू का सबसे पहले तो हमारा एक पार्ली मिन्ट गलाम अली खटाना साथ लिए उसके पाद चोदरी हारं साथ हमारे परवाज चोदरी साथ अपने जमू किश्मीर के वाइस प्रेजिडन बनाए और हमारे डोकू में गुजरू को द्राया तुमकाया जाता था गुजरू को जनाब बन क्या मिला कि फारास्ट एक्ट मिला गुजरू की बकरी जहां से गुजरेगी गाडियां बंद रहेंगी रास्ता बंद रहेंगी गुजरू बकरवालों के साथ सरकार ने इतनी सोल्त किये कि आज तक इसी सरकार ने नहीं कि सर एक बात में और पूछने चाहूंगा कि आप गुजर होकर कि आज पहड़ियों का कैसे साते रहें क्योंकि गुजर तो बाकी खिलाफ है और आप कैसे साते रहें इसका नारा है कि ये गरीव अवाम की पार्टी है इसमें साथ बात मजब की कोई फ्रीक वाइब पर्टी है और मैं अपने घुजर को कहता हूं कि सरकार ने जो हमें दिया वो आई तक इस किसी भी कम्मिनेटी को नहीं दिया हमारा जो 10% कोटा है वो 100% हमारे पास है हमारा 9% जो घुजरू का कोटा था उसके साथ चेड़ खानी की ए बिलकुर कोई चेड़ खानी की हमारा जो 10% है उसके साथ कोई छेटा है एक और साहिबाने मेरे साथ दूसरे साहिबाने उन से पुछते हैं कि सर हम आप से थोड़ा सा बात करेंगे कि आप पहले बहुत अच्छी तरह से कुछ इंगलिश में वाड़ बोर रहे थे मेरा नाम है मोहमद इलताफ साथ का के रहने वाला है मेरा बिजनेस है और मैं लौँ की त्यारी भी कर रहा हूं अभी लौँ कर रहा हूं अब पड़े लिखें अहां तो अभी जो यह BJP party है हमें लगते है कि यह Multip casi Party है यह हमाएे देश को चलाएगे पहले जो लोगों ते उनने हमारा खौन चुसा उनने हमारी रगुसे खौन निकाल दिया था गरीब लोगों से खोन निकाल कर हमारी सोच थी हमारा ही खोन था, लेकिन तागत वो यूज करते थे, प्रोटोकोल वो हमें नहीं देते थे, गरीबों को उन्होंने कोई प्रोटोकोल नहीं दिया, हमारा हक जो छिन लिये थे, अब नरिंदर मोदी आया है, आए है, डेट रिम इस परसन है, हमारे ये हिंदस्तान के लिए एक अच्छा और विप्टिफुल एक मुनिस्टर है, जो हमारे देश को चला सकता है, पहले हमारे देश में जो है, हमारे गरीबों को, कोई नहीं सुनता था, आज गरीबों की सब आवाज सुनते हैं, और मैं कहता हूँ, मैं सबसे बड़ा खुदा हम मानते हैं, हमारा इमान है, कलमे में है, अल्ला ताला सबसे बड़ा है, अल्ला ताला नहीं मोदी को दिया है, पावर, कि वो हिंदस्तान पर राज कर सके, गरीबों के साथ चल सके, अगर ये लोग सच्चे होते, तो इनको कुरसी पर बटाता नहीं अल्ला ताला ने इनको कुरसी पर क्यों नहीं बटाया, ये गरीबों का खून खाते हैं, ठीक है, ये गरीबों का खून खाते हैं, अब मेरी अगर एक, मैं एक ही बात कहना चाहूंगा, जितने भी चोर हैं, अगर वो आज हैं पार्टी में, तो बच जाएंगे, नहीं तो पर उंक्ती दिखाई देती है, बिल्कुल देती है, ये दिन पर जो है, मोदी के खिलाब बोलते हैं, और रात को क्या करते हैं, अपनी बीवियों के, अपनी बेटियों के, गोल्डन कार्ड के उपर, क्या करवाते हैं, इलाज करवाते हैं, तीन तीन लाख का, और दिन पर PJP के खिलाप बोलते हैं वो गोल्डन कार्ड में कैसे किसे ने दिये हैं PJP ने दिये है ना तो अगर देखना है तो फिर साथ कुछ देखो मतलब निकाल रहे हैं और लोगों को चया कर रहा है अब ही हमारे जो अच्छा एक इस्त अकबाल करते हैं एक अच्छी इज्जित करते हैं गुजर जो हमारे साथ रहते हैं बच्षबंसे में चलता आ रहा हूं उन के हक के साथ कोई भी नायशाफी नहीं की कोई अपने गुजरूं को यह मैसिज देना चाहता हूं कि हमारे 10 परसन के साथ कोई चेट चाड़ नहीं हुई आप जोगत और जोगंट पार्टी में आीए और यह सिर्फ और गुजर्द कारवाल की anyway है किसी की पार्ट इट सिट भूटिया कवार कंदर असी होर भी बूटिया जान देया तुसी जान देव पांगते पोसिया नू असी नजरां तू बंदे उपचार देया अब उर्दू में बोलूगा अब उर्दू में बोलूगा उनके क्यूंकि आप पड़े लिए में बोल सकते हैं अल्ला का फजला में लॉग कर रहा हूं मुझे पता है लेकिन उनके लिए में एक शायरी बोलना चाहूंगा कि यह जो फूल यह वो फूल है जो सूक जाएं दबारा नहीं खिलते इनके मियार नहीं मिलते और यह आवारा नहीं फिरते ऐसे लीडरों को ऐसे लीडरों को सोच कर खोना ऐसे लीडर दबारा नहीं मिलते जब चटते हैं तुफान वो टकराते हैं पहाडू से वो होते हैं मर्द जो टकराते हैं तुफानु से यह था कोट रंका के बीच में जो